स्वदेशी जागरण मंच के अखिल भारतीय सह संगठक श्री सतीश ने कहा कि हमारा देश युवाओं का देश है। युवाओं के कारण ही भविष्य संपूर्ण विश्व भारत माता की जय बोलेगा। उन्होंने कहा कि एंटरप्रेन्योरशिप की कोई सीमा नहीं है। एंटरप्रेन्योर के आधार पर भविष्य में देश में की इकोनॉमी 10 ट्रिलियन की बनेगी। अंग्रेज जाते समय देश से 45 ट्रिलियन लूट कर ले गए। दीनबंधु छोटू राम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, मुरथल में आत्मनिर्भर हरियाणा एवं रोजगार विषय पर संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। संगोष्ठी का आयोजन संयुक्त रूप से DCRUST, BPS, Khanpur वडा B R Ambedkar national law university ने संयुक्त रूप से किया था। कार्यक्रम की अध्यक्षता डीसीआरयूएसटी के कुलपति प्रो. राजेंद्र कुमार अनायत ने की। गोष्ठी में बतौर मुख्य अतिथि व मुख्य वक्ता के तौर पर संबोधित करते हुए स्वदेशी जागरण मंच के अखिल भारतीय सह संगठक श्री सतीश ने कहा कि हर देश की अर्थव्यवस्था का कोई न कोई आधार होता है। अमेरिका की अर्थव्यवस्था का आधार आईपीआर है, जबकि जापान का ऑटोमोबाइल व इलेक्ट्रॉनिक्स, रूस का रक्षा व मिडल ईस्ट का क्रूड ऑयल। इसी प्रकार भविष्य में हमारे देश की अर्थव्यवस्था का आधार युवा होंगे। स्वदेशी जागरण मंच के अखिल भारतीय सह संगठक सतीश ने कहा कि हमारा देश युवाओं का देश है। हमारे देश में सैंतीस करोड़ जनसंख्या युवा है। चीन बुजुर्ग हो चुका है, जबकि विश्व की सबसे समृद्ध अर्थव्यवस्था वाले अमेरिका की कुल जनसंख्या ही 24 करोड़ है। उन्होंने कहा कि हमारे देश के युवाओं में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। नासा में 26 प्रतिशत भारतीय हैं, अमेरिका की उपराष्ट्रपति भी भारतीय हैं, गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई भारत से हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला भी भारतीय हैं। इसके अतिरिक्त पेप्सिको की सीईओ इंदिरा नूई, जो हाल ही में सेवानिवृत्त हुई, भी भारतीय है। हमारे युवा अपनी प्रतिभा के आधार पर वैश्विक स्तर पर छाए हुए हैं। स्वदेशी जागरण मंच के अखिल भारतीय सह संगठक सतीश ने कहा कि अंग्रेजों के आने से पूर्व हमारे देश में बेरोजगारी नामक कोई समस्या ही नहीं थी। बेरोजगारी को अंग्रेज हमारे देश में लेकर आए। हमारी प्राचीनतम भाषा संस्कृत में बेरोजगार नामक कोई शब्द ही नहीं है। उन्होंने कहा कि हमें भविष्य में अपने देश की अर्थव्यवस्था 10 ट्रिलियन की बनानी है। 10 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाना हमारे लिए संभव है। अंग्रेज देश से जाते समय 45 ट्रिलियन लूट कर ले गए। अमेरिका की अर्थव्यवस्था 24 ट्रिलियन की है। अंग्रेज जाते समय हमारे से लगभग दो अमेरिकी की अर्थव्यवस्था के समान लूट कर ले गए। स्वदेशी जागरण मंच के अखिल भारतीय सह संगठक सतीश ने कहा कि जब अंग्रेज हमारे देश से जाते समय 45 ट्रिलियन लूट कर ले गए तो क्या हम अपने देश की अर्थव्यवस्था को 10 ट्रिलियन की नहीं बना सकते? एंटरप्रेन्योरशिप में कोई सीमा नहीं है। एंटरप्रेन्योरशिप के आधार पर हम देश की अर्थव्यवस्था को 10 ट्रिलियन की बना सकते हैं। हमारा देश युवा शक्ति, उद्यमिता व परंपरा के आधार पर विश्व का सबसे संपन्न राष्ट्र बनने की तरफ अग्रसर है। उन्होंने कहा कि विद्यार्थियों को पढ़ाई करते समय कमाने की आदत डाल लेनी चाहिए। वार्न बफे ने 11 वर्ष की आयु में कमाना प्रारंभ कर दिया था। वार्न बूफे ने कहा कि बहत्तर वर्ष का होने पर कहा कि मुझे लगा कि मैंने देर से कमाना प्रारंभ किया।
एप्पल के सीईओ स्टीव जॉब्स ने 18, मार्क जुकरबर्ग ने 17, बिल गेट्स ने 19 व जमशेदजी टाटा ने 14 वर्ष की आयु में कमाना प्रारंभ कर दिया था।
हरियाणा हायर एजुकेशन काउंसिल और स्वदेशी स्वावलंबन न्यास ने एक एमओयू के अंतर्गत सारे हरियाणा में ये उपक्रम शुरू किया है, आत्मनिर्भर हरियाणा और रोज़गार युक्त युवा। इसके अंतर्गत मेरा यानी सतीश कुमार जो स्वदेशी जागरण मंच का अखिल भारतीय संगठक हूँ, सारे हरियाणा के सभी 22 जिलों में प्रवास हो रहा है। पिछले वर्ष ही भारत सरकार ने इस विचार को दिया, आत्मनिर्भर भारत। कोरोना के पश्चात उपजी हुई अर्थव्यवस्था की मंदी और बेरोजगारी से निकालने के लिए सारे देश में एक ये महाअभियान शुरू हुआ है। हरियाणा में भी ये अच्छा चल रहा है। आज यहाँ पर डी क्रस्ट में और बहुत अच्छा आयोजन यहाँ के टीचिंग, नॉन टीचिंग और भक्त फूल सिंह विश्वविद्यालय के लोग, एनएलयू के लोग यहाँ उपस्थित थे। रोज़गार अपने युवा कैसे उद्यमिता के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं, इसकी विस्तार से चर्चा हुई है और मुझे विश्वास है कि ये यूनिवर्सिटी भी और एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के ऊपर थ्रस्ट देगी, आग्रह करेगी और निश्चित रूप से हमारी यूनिवर्सिटी का प्रत्येक बच्चा निकलने से पहले ही एम्प्लॉयमेंट युक्त हो जाएगा। ऐसा ही प्रयास सारे हरियाणा में इस समय चल रहा है।
जी जी, आपने एग्रीकल्चर को लेके भी काफ़ी बातें बताई और बहुत अच्छा प्रयास भी है, लेकिन सबसे मेन प्रॉब्लम यही सामने आती है कि जो लोग खेती पर निर्भर हैं, उस तरीके की सुविधाएँ, जैसे अभी आपने बात किया था कि किसानों को अपनी फसल को उसका दाम उचित कैसे मिले, उसकी ओर ध्यान देना चाहिए, लेकिन उसके लिए उनके पास भंडारण नहीं मिल पाता है, ट्रांसपोर्ट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, किस तरीके से उनको उद्योग लगाना है उसकी गाइडेंस नहीं मिल पाती है। क्या उसको लेके कोई एक प्लान तैयार किया गया कि?
ऐसा है कि वैसे तो हरियाणा सरकार ने इस दृष्टि से काफ़ी कुछ किया है, इसका विस्तार से तो मैं अभी नहीं बना बता सकता हूँ, लेकिन वेबसाइट पर उपलब्ध है। लेकिन एक बार हमारा बात हम बार बार अपने युवाओं को ज़रूर कह रहे हैं, एक तो प्राकृतिक कृषि पर जाओ। प्राकृतिक कृषि पे जाते ही आपकी गेहूं जो है, जो 1950 के एमएसपी है, वो तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार पर बिकने लग जाती है। और दूसरा value addition to the crops, इस पर आओ, डाइवर्सिफाइड क्रॉप्स, इस पर आओ। जो बाकी तीसरा है, हैचरी है या क्या नाम है, हॉर्टिकल्चर है, फ्लोरिकल्चर है, इस पर आओ।
ये जो हमारे किसान केवल गेहूं, चावल और गन्ना इन तीन से बाहर नहीं निकलते, इससे थोड़ी दिक्कत जाती है। हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हमारे ग्रामीण युवा भी जो है उद्यमिता में आएँ, एग्रीकल्चर बेस्ड स्टार्टअप शुरू करें, काफ़ी जगह पर हो रहे हैं। और मुझे विश्वास है कि हरियाणा में जिस प्रकार की सड़कें, जिस प्रकार की बिजली अवेलेबल है, उसके आधार के ऊपर हरियाणा सरकार की भी सपोर्ट है, उसके आधार के ऊपर निश्चित रूप से हम आगे आने वाले दिनों में कृषि क्षेत्र को भी हरियाणा में बड़ा फलता फूलता हुआ देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।